हेलो दोस्तो आज हम किसी टॉप 10 चीज के बारे में या वस्तु के बारे में बात नहीं करने जा रहें आज हम जिसके बारे में बात करने वाले है वो है PUBG Unban के बारे में जी हाँ दोस्तो पोटेंशियली PUBG Mobile इंडिया में वापिस आने वाला है PUBG के official blue star company खुद इसके उपर respond किये और उन्होंने खुद एक statement release किया जिसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ लेकिन मित्रो हम 1000 subscribers के बहुत करीब है अगर आपको ये हमारा special वीडियो पसंद आया तो मित्रो support जरूर करे तो चलिए दोस्तो मैं उनके official कुछ statement दिखाता हूँ आपको इस statement में उन्होंने लिखा कि PUBG Mobile का जो fan base है इंडिया में वहाँ से उनको बहुत सारा support मिल रहा है फिर वो बोले कि इंडियन government के decision को वो respect करते हैं फिर वो बोले user kit, privacy और data को top priority देते हुए government के साथ cooperate करके इंडियन players के लिए ये game वापिस लापा है फिर वो एक और statement जारी किये वो बोले, in light of recent developments PUBG Corporation had made one the decision to no longer authorize the PUBG Mobile franchises to tencent games in India moving forward, PUBG Corporation will take all publishing responsibilities within the country as the company explores ways to provide its own PUBG experience for India in the near future it is committed to doing so by sustaining a localized and healthy gameplay environment for its fans इसके बारे में basically वो यही बताए कि जो South Korean company है, Bluehole वो इंडिया में अपना खुद का Indian version game निकालेगी PUBG का जिसका Chinese company Tencent से कोई भी लेना देना नहीं होगा मैं आपको बता दूँ कि इंडिया में जो ban हुआ था PUBG को लेकर वो Tencent company की वज़े से ही हुआ था इसलिए Bluehole यानि कि South Korean company नहीं चाहती कि वो Tencent को Indian version में शामिल करे इसलिए इन्होंने clearly mention कर दिया कि इंडिया में जो PUBG का नया version आएगा उसमें Chinese company Tencent कहां भी involved नहीं होगा वैसे अभी के लिए तो PUBG NBN नहीं हुआ इंडिया में तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें मैं वैसे तो यह इस टाइब की वीडियो नहीं बनाता लेकिन मैं PUBG का बहुत बड़ा फैन हूँ इसलिए मैंने यह वीडियो बना दिया